Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal. तो जैसा कि आपको दिख ही रहा होगा, मैंने बोर्ड पे एक सर्कल बनाया हुआ हुआ है जिसको हिंदी में हम बोलते हैं वृत्त। तो लास्ट वीडियोस में हमने कवर करा था क्यूब्स एंड क्यूबॉइड के बारे में, यानी कि घन एवं घनाभ के बारे में। आज हम देखेंगे सर्कल के बारे में कि सर्कल होता क्या है, उसकी त्रिज्या, उसकी डायामीटर और परिधि, क्षेत्रफल, इन सब के बारे में आज हम एक ओवरव्यू लेंगे। तो देखिए सर्कल क्या है कि अगर मान लीजिए मैंने एक प्लेन पे कोई एक पॉइंट ले लिया और उससे समान दूरी पर मैंने क्या करा, बहुत सारे पॉइंट्स बना लिए, इस तरीके से बहुत सारे डॉट्स लगा दिए, और जब मैंने उन डॉट्स को ज्वाइन करा तो मेरे पास जो फिगर बन के आई उसी को हमने क्या बोला, उसी को हमने बोला सर्कल। अब देखिए मैंने डेफिनेशन में ही एक चीज़ बता दी आपको कि ये वाली जो मेरी सारी लाइंस हैं वो इक्वल हैं। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो सारी लाइंस होती हैं ये इक्वल होती हैं और इसे हमने एक स्पेशल नाम दे दिया, दैट इज़ रेडियस, यानी कि हिंदी में जिसे हम बोलते हैं त्रिज्या। और जहाँ से हमने इन लाइंस को ओरिजिनेट किया था, जहाँ से हमने इन लाइन को स्टार्ट करा था, इस पॉइंट को हम बोलते हैं सेंटर, यानी कि केंद्र। ठीक, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट डायमीटर की। अब देखो मैंने एक लाइन ये ली और इसको ही मैंने इतना ही आगे बढ़ा दिया, तो आपको ये दिख रहा होगा फिगर में ये क्या हो गया है, ये हो गया है हमारी रेडियस का डबल, क्योंकि देखो एक रेडियस तो ये रही, यानी कि एक त्रिज्या ये रही और एक त्रिज्या ये रही, तो ये क्या बन गई है हमारी ट्वाइस ऑफ रेडियस, यानी कि त्रिज्या को जब मैंने दो गुना कर दिया तो इस लाइन को हम बोलते हैं डायामीटर, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं व्यास। और डायमीटर क्या होता है हमारा, डायमीटर होता है हमेशा रेडियस का डबल, यानी कि जो व्यास होता है वो हमेशा त्रिज्या का दो गुना होता है। लेकिन अब मुझे आप एक बात बताओ, त्रिज्या मैंने एक ऐसी लाइन को बोला जो कि सर्कल के दो पॉइंट्स को टच करती है और सेंटर से पास होती है। देखो अब हम यहाँ पे ना दो चीज़ें पढ़ेंगे, एक तो हमारा होता है डायमीटर और एक हमारी होती है कॉर्ड, जिसे हिंदी में हम बोलते हैं जीवा। अब देखिए इसको ध्यान से समझिए कि कॉर्ड और डायमीटर में क्या डिफरेंस होता है। डायामीटर एक ऐसी लाइन होती है जो कि सर्कल के दो पॉइंट्स को टच करती है, लेकिन वो सेंटर से भी पास होती है, यानी कि केंद्र से भी पास होती है, उसको हमने बोला डायमीटर यानी कि व्यास। लेकिन मान लीजिए कि मैंने सर्कल के किन्हीं भी दो पॉइंट्स को टच करवा दिया इस तरीके से, इस तरीके से सर्कल के किसी भी मैंने दो पॉइंट को टच करवा दिया, मान लीजिए ये ए बी है, ये सी डी है, ये कोई लाइन ई एफ है, तो उसको हम बोलते हैं जीवा। अब ज़रूरी नहीं है कि सारी की सारी जो हमारी जीवा होंगी वो सेंटर से ही पास होंगी, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। आप देख रहे हो, पा रहे हो कि जो एफ ई है वो सेंटर से पास नहीं हो रही है, लेकिन सर्कल के दो पॉइंट्स को वो टच कर रही है। Same to same A B के बारे में अगर हम देखें तो ए बी सर्कल के दो पॉइंट्स को तो टच कर रही है, लेकिन वो सेंटर से पास नहीं हो रही है। बट अगर मैं इस लाइन की बात करती हूँ एम और एन की, तो एम एन को आप ध्यान से देखिए, एम एन एक ऐसी लाइन है जो सर्कल के दो पॉइंट को तो टच कर ही रही है, लेकिन साथ में वो केंद्र से भी पास हो रही है। तो देखिए इस लाइन को एम एन को मैं जीवा भी बोल सकती हूँ और मैं इसको व्यास भी बोल सकती हूँ। तो यहाँ से हम एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं स्टूडेंट्स, क्या कि जो हमारा व्यास होता है वो एक जीवा तो हो सकती है, लेकिन हमारी जीवा, जितनी भी हमारी जीवा होती हैं वो व्यास नहीं हो सकती, ऐसा मतलब पॉसिबल नहीं है, हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है। तो क्या लाइन आपके क्वेश्चन में पूछी जा सकती है कि बताइए इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, तो ये कि हर जीवा व्यास है, या फिर हर व्यास जीवा है, या फिर जीवा और व्यास का अंतः संबंध स्थापित करिए, जीवा और व्यास में कोई संबंध नहीं है। तो ध्यान रखिएगा जो हमारी लाइन होगी कि जितने भी हमारे व्यास होंगे वो सब क्या होंगी, वो सब एक जीवा भी होंगी, यानी कि जितने भी डायमीटर होंगे वो सब एक कॉर्ड भी होंगे। अब देखिए डायमीटर एक की एक खास बात और होती है कि जो डायमीटर होता है यानी कि जो व्यास होता है ये सर्कल को दो इक्वल पार्ट्स में कर देता है डिवाइड, लेकिन जीवा के साथ ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो उसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगी ही करेगी, ठीक है। तो it divides a circle into two equal parts, यानी कि व्यास किसी भी वृत्त को दो बराबर हिस्सों में दो बराबर हिस्सों में बांट देती है, यानी कि जो हमारी डायमीटर होती है वो किसी भी एक सर्कल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। और जब ये जो हमारा सर्कल होता है यानी कि जो वृत्त होता है दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, तो इसी को हम बोलते हैं सेमी सर्कल, या फिर हिंदी में अगर मैं बात करूं तो इसको हम बोलते हैं अर्ध वृत्त।
हमने क्या करा, वृत्त का आधा ही तो करा, तो इसलिए हमने बोला अर्धवृत्त। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो सेमी का मतलब होता है किसी भी चीज़ का हाफ कर देना। तो डायमीटर जो होती है वो किसी भी सर्कल को कर देती है दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड। तो ये तो बात रही हमारी किस किस की, सेंटर की, रेडियस की, डायमीटर की और कॉर्ड की। क्या क्या देखा हमने कि एक ऐसा पॉइंट जहाँ से ये जो सर्कल पे अगर मैं कोई भी पॉइंट लेती हूँ तो वो सब इक्वल डिस्टेंस पे आएगा, उसको हमने बोला केंद्र। फिर हमने देखा रेडियस के बारे में। रेडियस क्या होती है कि कोई भी एक ऐसी लाइन जो सेंटर को और सर्कल के ऊपर किसी भी पॉइंट को टच करवाएगी वो होती है हमारी रेडियस यानी कि त्रिज्या। इसके बाद हमने देखा कि अगर मैं रेडियस को डबल कर दूं तो वो क्या बन जाती है, वो बन जाती है हमारी डायमीटर। या फिर डायमीटर की एक और डेफिनेशन हम देख सकते हैं कि सर्कल के ऊपर कोई भी ऐसे दो पॉइंट जो कि सेंटर से पास होते हैं, केंद्र से पास होते हैं, उसे हमने बोला व्यास। और ये जो व्यास होता है ये सर्कल को दो इक्वल पार्ट्स में कर देता है डिवाइड। फिर हमने देखा जीवा के बारे में। जीवा क्या होती है, जो कि सर्कल पे कहीं पे भी दो पॉइंट्स को टच करेगी अलग अलग, उसको हमने बोला जीवा। अभी तक हमने ये देखा। अब इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर। अब हम बात करेंगे आर्क के बारे में। आर्क को हिंदी में हम बोलते हैं चाप। और हम बात करेंगे सेक्टर के बारे में, सेगमेंट के बारे में, सरकमफेरेंस के बारे में और एरिया के बारे में। इन पांच पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। तो सेगमेंट को हम बोलते हैं वृत्तखंड, सरकमफेरेंस को हम बोलते हैं परिधि और एरिया को हम बोलते हैं क्षेत्रफल और सेक्टर को हम बोलते हैं त्रिज्याखंड। तो अब हम इन पांच पॉइंट्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। देखिए, अभी तक हमने पढ़ लिया था केंद्र के बारे में, रेडियस के बारे में, डायमीटर के बारे में और हमने क्या देख लिया था, कॉर्ड के बारे में यानी कि जीवा के बारे में। अब हम देखते हैं इनके बारे में। तो देखो, अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये आर्क क्या होता है। मान लीजिए मैंने इसको केंद्र को माना है ओ, इस पॉइंट को मैंने मान लिया ए, इसको मान लिया मैंने सी बी और इसको मान लिया मैंने सी। और मैंने क्या करा यहाँ पे, इस तरीके से बना दी दो त्रिज्या। अब ये जो मेरा इतना पोर्शन है, दो त्रिज्या के जो बीच का पोर्शन है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं चाप यानी कि आर्क। इसको डिनोट करने का तरीका, इसको डिनोट करने का तरीका होता है, हमने ए बी लिखा और इसके ऊपर एक चाप का निशान लगा दिया। इसी को हम इसको डिनोट करते हैं, इसी तरीके से इसको दर्शाया जाता है। तो चाप क्या है, दो त्रिज्या के बीच की जो दूरी है हमारी, इसी को हमने क्या बोला, इसी को हमने बोला है चाप। नेक्स्ट आता है त्रिज्याखंड। अब देखिए, दो रेडियस के बीच का, यानी कि दो त्रिज्या के बीच का जो एरिया होता है, जो क्षेत्रफल होता है, वो क्या होता है हमारा, ये होता है हमारा सेक्टर। सेक्टर यानी कि त्रिज्या खंड। क्या बताया कि दो त्रिज्याओं के बीच का जो क्षेत्रफल होगा उसको क्या हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलते हैं त्रिज्याखंड यानी कि सेक्टर। नेक्स्ट है हमारे पास सेगमेंट। अब देखिए, मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे बना दी एक जीवा, एक कॉर्ड। तो अब इस जीवा ने क्या करा, इस जीवा ने इस वृत्त के अंदर दो हिस्से कर दिए। एक तो हमारे पास ये वाला हिस्सा आ गया और एक हमारे पास ये पूरा हिस्सा आ गया। यही होते हैं इसके वृत्तखंड। अब हमने क्या करा, इस वृत्त के कर दिया हमने खंड, और किसने करे, ये कर दिए इस जीवा ने। और ये छोटा आपको दिख रहा है, ये बड़ा आपको दिख रहा है, तो ये है हमारे पास लघु वृत्तखंड और ये है हमारे पास दीर्घ वृत्तखंड, यानी कि जिसको हम बोलते हैं माइनर सेगमेंट और इसको हम बोलते हैं मेजर सेगमेंट। अब देखिए, इसके बाद बात आती है हमारी सरकमफेरेंस की, यानी कि परिधि की, जिसे हम परिमाप भी बोल सकते हैं। अब देखो, क्यूब्स एंड क्यूबॉइड के केस में भी हमने देखा था परिधि, मैंने आपको वहाँ पे भी समझाया था कि परिधि क्या होती है। परिधि होती है कि मेरे पास जो भी फिगर दे रखी हो, अगर मैं उसकी सारी साइड्स को ऐड कर दूँ तो मेरे पास क्या आ जाता है, परिमाप आ जाता है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि अरे वृत्त की तो ना कोई साइड होती है ना कोई कोने होते हैं, तो फिर अब हम इसकी लेंथ को कैसे मेजर करेंगे। तो ध्यान रखिए, इसकी अगर हमें एक्सपेरिमेंट देखना हो, कैसे करनी हो, मान लीजिए आपके पास एक, आपने एक वायर लिया और आपने उससे सर्कल बनाया, ठीक है, एक सर्कल था, आपने उसको बीच से काट दिया और उसको एक स्ट्रिप बना लिया। अब जब आप उसकी स्ट्रिप को मेजर करेंगे तो वही होती है एक सर्कल की सरकमफेरेंस यानी कि परिधि, और जिसका कि सूत्र होता है टू पाई और आर। अब देखिए टू यहाँ पे कांस्टेंट है, यानी कि एक ऐसी राशि है, अचर राशि है, टू टू ही रहेगा। पाई भी हमारा यहाँ पे अचर राशि है जिसकी की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन या फिर थ्री पॉइंट वन फोर। अभी हम देखेंगे कि इस वैल्यू को हमें क्वेश्चंस में किस तरीके से यूज़ करना है, और आर यहाँ पे डिनोट करता है हमारी त्रिज्या को। अब नेक्स्ट आता है हमारे पास वृत्त का क्षेत्रफल। अब जो हमारे वृत्त का क्षेत्रफल होता है ये होता है पाई आर स्क्वायर.
तो हमने इसमें क्या क्या देखा, हमने पहले जाना कि चाप क्या होती है। चाप होती है हमारी दो त्रिज्या के जो बीच क्या लेंथ है उसको हमने बोला चाप। नेक्स्ट हमने देखा त्रिज्याखंड, यानी कि दो त्रिज्याओं के बीच का जो क्षेत्र होता है उसको हम बोलते हैं त्रिज्याखंड। इसमें भी सेम तरीके से काम चलेगा। ये मेरा छोटा खंड है तो इसको मैं बोलूँगी लघु त्रिज्याखंड और इसको मैं बोलूँगी दीर्घ त्रिज्याखंड। नेक्स्ट हमने बात करी सरकमफेरेंस के बारे में। सरकमफेरेंस का मतलब होता है कि उसकी परिधि या उसका परिमाप। नेक्स्ट हमने बात करी एरिया के बारे में, सर्कल के एरिया के बारे में। तो सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। और इसको याद रखना, इसको एक फॉर्मूले से और डिनोट कर सकते हैं, पाई डी। अब देखिए ये किस तरीके से हुआ, ये दोनों एक ही बात है। क्यों? अभी अभी हम लोगों ने देखा था कि जो हमारा डायमीटर होता है वो किसके बराबर है, वो होता है हमारा ट्वाइस ऑफ रेडियस, यानी कि त्रिज्या का दुगना हमारा क्या होता है, व्यास होता है। तो अब हमारे पास फॉर्मूला क्या था, टू पाई आर. इसको मैं लिख सकती हूँ पाई ट्वाइस ऑफ आर और इसको मैं लिख सकती हूँ पाई डी। बस कुछ नहीं करा हमने, जो इसकी वैल्यू थी हमने इसको यहाँ पे पुट कर दिया तो हमारा ये वाला फॉर्मूला भी आ गया। अभी हम देखेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चंस में हम डायरेक्टली इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे बजाय इस फॉर्मूले के। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हमें त्रिज्या की जगह क्वेश्चन में व्यास अवेलेबल होगा। ज़रूरी नहीं है हम इसी मेथड से जाएं, लेकिन ये शॉर्ट तरीका है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तो ये रही सारी की सारी चीज़ें, सारी की सारी वो क्वांटिटीज़ जिसके बारे में अभी हम देखेंगे। अब जब ये क्वेश्चन में यूज़ होगी तो आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा कि भाई हम सेक्टर कह रहा है क्वेश्चन में तो वो किसके बारे में बात कर रहा है, सेगमेंट निकलवा रहा है तो किसके बारे में बात करना है। तो ये सब चीज़ों की बेसिक नॉलेज हमें होना पहले बहुत ज़रूरी था। अब हम चलते हैं आगे और समझते हैं एक और कॉन्सेप्ट के बारे में जिसका नाम है साइक्लिक क्वाड्रिलेटर। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसको हम बोलते हैं चक्रीय चतुर्भुज। देखो इसका ऐसा नाम क्यों है, देखो इसमें क्या वर्ड आ रहा है, इसमें आ रहा है वर्ड चक्र, और चक्र हम जानते हैं कैसा होता है, गोल होता है। तो हमने क्या करा, एक ऐसे चक्र के अंदर हमने क्या बना दिया, चतुर्भुज को बना दिया, उसी को हमने क्या बोला, चक्रीय चतुर्भुज, यानी कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, यानी कि एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जो किसके अंदर है, साइकिल के अंदर है, या फिर हम बोलें कि सर्कल के अंदर है, उसको हमने बोला साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। देखिए अब इसमें क्या होता है, सबसे पहले समझते हैं कि क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, यानी कि ये चतुर्भुज क्या होता है। यहाँ से समझ में आ रहा है आपको, चतुर्भुज से कितनी भुजाएं होती हैं इसकी, इसकी भुजाएं होती हैं चार।
चार भुजाओं वाली आकृति, यानी कि एक ऐसी फिगर जिसकी कि कितनी साइड्स होती हैं, चार, उसको हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रिलेटरल या फिर चतुर्भुज। अब जब ये चार साइड वाली फिगर हमारी चली जाती है वृत्त के अंदर तो वो बन जाता है चक्रीय चतुर्भुज। तो देखिए इस तरीके से मान लीजिए सर्कल है हमारे पास और उसके अंदर हमने बना दिया ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल और इसको नाम दे देते हैं हम ए, बी, सी और डी। अब फिगर से हमें पता चल ही रहा है कि इसकी साइड्स कितनी हैं, यानी कि भुजा कितनी है, चार, और यहाँ पे कोण भी कितने हैं, चार, यानी कि जो एंगल्स हैं वो भी कितने हैं, चार। कौन कौन से, अगर मैं एंगल की बात करूँ तो angle A, angle B, angle C और एंगल डी। अगर हम इसकी साइड्स की बात करें यानी कि भुजाओं की बात करें तो साइड ए बी, फिर B C, comma C D और कॉमा डी ए। अब देखिए जो इसकी आमने सामने वाली भुजाएं होती हैं इनको हम बोलते हैं अपोजिट साइड, और जो साथ वाली भुजा होती हैं इसको हम बोलते हैं एडजेसेंट साइड, यानी कि इनको हम बोलते हैं संलग्न भुजाएं। अब हम पढ़ते हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में। उससे पहले हम इनको कुछ नाम दे देते हैं। मान लीजिए मैंने ए को दे दिया वन, बी को दे दिया टू, सी को दे दिया थ्री और डी को दे दिया फोर। तो इस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की एक प्रॉपर्टी होती है, वो क्या कि जो इसके अपोजिट कोणों का सम होता है वो होता है एक सौ अस्सी। यानी कि मैं क्या बोल रही हूँ कि जो इसके अपोजिट कोण हैं यानी कि आमने सामने वाले जो कोण हैं यानी कि ए और एंगल सी, ये दोनों कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे हमारे वन एट्टी। मतलब एंगल वन प्लस एंगल थ्री किसके बराबर हो जाएगा, एक सौ अस्सी के बराबर। सेम टू सेम यहाँ पे भी हम यूज़ कर सकते थे। तो angle B plus angle D किसके बराबर हो जाएगा, वन एट्टी के बराबर, यानी कि एंगल टू प्लस एंगल फोर, ये हमारा वन एट्टी के बराबर। तो ये होती है हमारी प्रॉपर्टी जिसको यूज़ करके अभी हम अपने आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे लगभग हमने अपना सारा सर्कल के जितने भी टर्मिनोलॉजीज थी उनको देख लिया है, उनको समझ लिया है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे वृत्त से जुड़ी हुई कुछ थ्योरम्स यानी कि जो प्रमेय होती हैं उनके बारे में देखेंगे। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी, समझ में आई होंगी और आपको अच्छा भी लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। प्लस आप डिस्कशन के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। तो तब तक स्टूडेंट्स इसे पढ़िए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, and all the very best for your preparation.